तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं how to create Google AdSense account. जैसा कि दोस्तों अगर आप सभी के पास एक यूट्यूब चैनल है या फिर आप एक वेबसाइट क्रिएट करके रखे हैं, अगर आपको उससे पैसे कमाने हैं, अपने बैंक अकाउंट में लाने हैं, तो आपको google adsense account की जरूरत पड़ेगी। डायरेक्टली आप लोग पैसे नहीं कमा सकते। क्यों नहीं कमा सकते हैं? जैसा कि आप सभी बता दें, google adsense account एक ऐसा अकाउंट होता है जिसकी वजह से आप लिंक करते हैं तो आपके जो वेबसाइट होता है उस पर एडवर्टाइज चलती है, या फिर जैसे कि वेबसाइट पर जो भी ऐड आते हैं उसके थ्रू आपकी अर्निंग होती है जो गूगल एडसेंस पे जाता है। उसी तरीके से सेम प्रोसेस ये होता है कि अगर आपका यूट्यूब चैनल है उस पर वीडियो चलती है, एडवर्टाइजमेंट चलती है, उसके थ्रू आप पैसे अर्न करते हैं जो गूगल एडसेंस में जाता है, इसके बाद आपके बैंक अकाउंट में जाता है। तो आज की इस वीडियो में फुल डिटेल बात करूंगा किस तरीके से आपको google adsense account बनाना है, क्या प्रोसेस होता है, किस तरीके से आप बैंक अकाउंट लिंक कर सकते हैं, सारा कुछ ए टू जेड बताने वाले हैं। बिल्कुल न्यू प्रोसेस बताने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों आप सभी बता दें गूगल एडसेंस में बिल्कुल परिवर्तन आ चुका है, बिल्कुल उसमें अपडेट आने के बाद सारे इंटरफेस चेंज हो चुके हैं। तो कैसे बनाना है, यहाँ पर मैं अपने mobile स्क्रीन पर आ चुका हूँ। सिंपली बनाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने mobile फोन में गूगल क्रोम को ओपन कर लेना है। गूगल क्रोम ओपन करेंगे, कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। इस बार सर्च बार में जाना है, आपको यहाँ पर टाइप करना है सिंपली गूगल एडसेंस, कुछ भी नहीं टाइप करना है, आप सिंपली गूगल एडसेंस जैसे ही आप टाइप करेंगे तो यहाँ पर आपको गूगल एडसेंस की वेबसाइट यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएगी, जो कि यहाँ पर सबसे ऊपर है। अगर आपका ये डेस्कटॉप साइट इनेबल हो चुका है तो इसे पहले सबसे पहले हटा दीजिए, जिससे कि आप रियल साइट की जो, और जो पहचानने की आप पहचान सकते हैं जिसके थ्रू ये है रियल साइट गूगल एडसेंस की। तो सिंपली आपको इस पर क्लिक कर देना है google adsense account बनाने के लिए। इस पे जैसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर गेट स्टार्टेड का बटन दिख रहा है, तो सिंपली आप थ्री डॉट पे क्लिक करिए। इसके बाद यहाँ पर डेस्कटॉप साइट को सेलेक्ट कर लीजिए। इससे क्या होगा, थोड़ा आप आसान तरीके से गूगल एडसेंस को जो वेबसाइट है उससे समझ सकते हैं क्या चीज़ें हैं, क्या क्या सेक्शन है, जैसे होम है, सक्सेस स्टोरी है, इसके बाद ब्लॉग है, इसके बाद यहाँ पर साइनिंग है। जैसे कि मान लीजिए आप पहले से आपके पास google adsense account है तो यहाँ पर साइन इन कर सकते हैं। अगर आपको बनाना है तो गेट स्टार्टेड वाले बटन पे क्लिक कर दीजिए। तो आपको भी बिल्कुल न्यू बनाना है तो आप गेट स्टार्टेड वाले बटन पे क्लिक कर दीजिए। काफी लोगों को क्वेश्चन ये आता है कि हम आधार कार्ड से लिंक करें या फिर क्या करें, उसके बारे में भी बताएंगे वीडियो के लास्ट में। उससे पहले आप सभी का एक क्वेश्चन आता है कि जो जीमेल आईडी पुरानी मैंने बनाई, क्या उसी जीमेल आईडी से बनाना पड़ता है या फिर न्यू जीमेल आईडी क्रिएट करनी पड़ती है। आप सभी को बता दें, अगर आपकी पुरानी जीमेल आईडी जिससे आप यूट्यूब चैनल बनाएं, अगर आप उससे बनाते हैं तो अगर आगे चल के आपको कोई भी खतरा आता है यूट्यूब चैनल पे तो आपको गूगल एडसेंस भी डिलीट हो जाएगा। इसलिए यहाँ पर बिल्कुल न्यू जीमेल आईडी बना लीजिए। बिल्कुल न्यू जीमेल आईडी बनाने के लिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है यूज अदर अकाउंट, तो सिंपली यूज अदर अकाउंट पे क्लिक करिए। जैसे यूज अदर अकाउंट पे क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पर आपको मिल जाता है ऐड डिवाइस टू डिवाइस, तो सिंपली इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको अगर mobile फोन में पैटर्न डाल के रखेंगे तो, तो वहाँ पर चेक इन इन्फो चलेगा, जो कि मैं यहाँ पर आ चुका हूँ एक न्यू जीमेल आईडी क्रिएट करने गूगल एडसेंस के लिए। इसे आप ध्यान से समझिए किस तरीके से आपको बनाना है। तो यहाँ पर क्रिएट वाले बटन पर क्लिक करिए, माई सेल्फ पे जाइए, यहाँ पर अपना नेम डालिए, जैसे कि मेरा जो नेम है मैं यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। आपको आसान तरीके से पहले समझ लेना है। इसके बाद google adsense account बनाना बहुत ही आसान है, लेकिन आप उसके लिए जीमेल आईडी एक न्यू क्रिएट करेंगे और अच्छे तरीके से क्रिएट करेंगे। तो यहाँ पर नेक्स्ट पे क्लिक करिए। जैसे नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अपना डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिए, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ है। तो मैं अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर टाइप कर दे रहा हूँ।
आप भी आसान तरीके से अपने डेट ऑफ बर्थ को टाइप कर दीजिए। इसके बाद यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करके नेक्स्ट पे क्लिक कर दीजिए। जैसे ही नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे इसके बाद यहाँ पर चूज करने के लिए आ जाता है जीमेल आईडी, आप क्या चूज करेंगे, उसका जो है जो यूजर नेम होगा वो क्या रहेगा। तो मैं कुछ इस प्रकार का यूजर नेम सेलेक्ट कर रहा हूँ। अगर ये अवेलेबल नहीं रहेगा तो यहाँ पर अवेलेबल जो नीचे है, यहाँ पर जो नीचे अवेलेबल है उसे मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे ही सेलेक्ट कर लूंगा तो ये नीचे वाला जो अवेलेबल था वो आ जाएगा। इसके बाद क्रिएट एक पासवर्ड, स्ट्रॉन्ग पासवर्ड आपको क्रिएट कर लेना है। जिस तरीके से मैं क्रिएट कर रहा हूँ स्ट्रॉन्ग पासवर्ड, यहाँ पर डेमो के लिए मैं बता रहा हूँ आपको आठ अंकों का स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होता है, उससे ऊपर भी आप डाल सकते हैं। तो यहाँ पर मेरा जो है जीमेल आईडी क्रिएट हो चुका है बिल्कुल न्यू। इसके बाद यहाँ पर सिंपली आ जाएगा, यहाँ पर एक्सेप्ट कर लेंगे, कुछ इस तरीके से एग्री कर लेंगे। एग्री करने के बाद आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आपको दिखाते हैं नेक्स्ट इंटरफेस में, यहाँ पर आपको सारी चीजें समझाएंगे। आइडेंटिटी वेरिफिकेशन में क्या करना है, किस तरीके से बैंक अकाउंट लिंक करना होता है, क्या प्रोसेस होता है, सब कुछ। तो यहाँ पर देख रहे हैं मेरा जो पहला जीमेल आईडी एक ही दिख रहा था, लेकिन अब दो जीमेल आईडी यहाँ पर शो होंगे, Suraj G N P thirty two at the rate Gmail dot com. तो ये बिल्कुल नहीं है, इसी से मुझे google adsense account create करना है, इसी पे मैं क्लिक कर दूंगा। आपको भी बिल्कुल न्यू वाली जो जीमेल आईडी उस पर ही क्लिक करना है, इस चीज़ को आपको ध्यान में देना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे इसके बाद आगे समझिए क्या प्रोसेस होता है। यहाँ पर आपसे पूछा जाता है क्या आपके पास कोई वेबसाइट है, तो यहाँ पर आपको क्या करना रहना है, हाँ अगर आपके पास वेबसाइट है तो यहाँ पर वेबसाइट का लिंक डाल देना है, नहीं तो आप यूट्यूब चैनल का लिंक भी डाल सकते हैं। अगर नहीं डालेंगे तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं, ये उनके लिए जिनके पास वेबसाइट है। तो यहाँ पर I do not have site पे क्लिक कर देना है। Get more about AdSense suggestion, अगर आपको कोई भी एडसेंस के थ्रू सजेशन चाहिए या फिर कोई भी चीज़ें चाहिए, जैसे एडसेंस में बदलाव आया या फिर कोई भी एडसेंस आपको चीज़ें भेजना चाहता है उसके सजेशन चाहिए तो येस पे क्लिक कर दीजिए। अगर नहीं चाहिए तो नो पे क्लिक करना है, येस पे ही क्लिक करना चाहिए। इस बात यहाँ पर कंट्री होता है तो आपको कंट्री क्या सेलेक्ट करना है, यहाँ पर ध्यान से समझिए। यहाँ पर कंट्री अगर आप इंडिया से तो इंडिया और अदर कंट्री से तो आपको अदर कंट्री सेलेक्ट कर लेना है। इसके बाद यहाँ पर आपका योर टर्म आ जाएगा, टर्म एंड कंडीशन इंडिया के लिए जो भी टर्म एंड कंडीशन है सारे टर्म एंड कंडीशन इसमें एक्सेप्ट पढ़ लेना है कि आपको क्या चीज़ें होती हैं गूगल एडसेंस से अगर आप बनाएंगे क्या प्रोसेस होगा, इसके बाद क्या क्या चीज़ें पॉलिसी दी जाती है, यहाँ पर सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हैं, लेकिन पढ़ने की कोई ज़रूरत आपको नहीं है। तो यहाँ पर स्टार्ट यूजिंग एडसेंस पे क्लिक कर देना है। टर्म एक्सेप्ट करने के बाद, टर्म एग्री करने के बाद स्टार्ट यूजिंग एडसेंस पे क्लिक कर देना है। जैसे इस पे क्लिक करेंगे इसके बाद आगे प्रोसेस समझिए आगे क्या करना है। आगे यहाँ पर गूगल एडसेंस पे आप बिल्कुल आ चुके होंगे, सिर्फ यहाँ पर आपका google adsense account बनकर रेडी हो चुका है, लेकिन यहाँ पर कुछ फिल करना होता है, जैसे कि अमाउंट, टेल अबाउट, यहाँ पर देख रहे हैं टेल अबाउट जो है पेमेंट रिक्वायर्ड वाला ऑप्शन, इस बार साइड कंटेक्ट, इस तरीके से चीज़ें ढेर सारी चीज़ें आपको यहाँ पर सेव करनी होती है। तो इस पे आपको सबसे पहले आ जाना है।
यहाँ पर इंटर इन्फॉर्मेशन, आपको इंटर इन्फॉर्मेशन में क्या क्या चीज़ें फिल करनी पड़ती है, क्योंकि इंटर इन्फॉर्मेशन आपका मेन होता है। जब आप इंटर इन्फॉर्मेशन सही तरीके से डालेंगे तभी जाकर आपका पेमेंट आएगा, नहीं तो आपका पेमेंट फेल्ड हो जाएगा। तो सबसे पहले यहाँ पर आप लोग क्या क्या चीज़ें डालेंगे सबसे पहले आप लोग समझ लीजिए। तो सबसे पहले कस्टमर इंफॉर्मेशन आ जाता है। इसके बाद अकाउंट टाइप, अकाउंट टाइप में आपका इंडिविजुअल रहेगा, बिजनेस नहीं रहेगा, काफ़ी लोग बिजनेस चूज कर लेते हैं। इस बाद यहाँ पर नेम एड्रेस, नेम में अपना नेम डाल दीजिए। और आप जैसा कि आप सभी को पता होगा इस समय identity verification, PAN card, passport, voter ID, इस तीन चीज़ों से हो रही। तो इन चीज़ों चीज़ों में जो आपका मेन डिटेल है उसी चीज़ को और उसी नेम को डालना है। अगर आपको पैन कार्ड नहीं है, ड्राइविंग लाइसेंस है, तो ड्राइविंग लाइसेंस में जो एड्रेस डाला, जो नेम डाला है, जो डेट ऑफ बर्थ, वो सब चीज़ें यहाँ पर डालनी है। तो जैसे कि यहाँ पर आपका, जैसे मेरे पास ड्राइविंग लाइसेंस है, जो ड्राइविंग लाइसेंस में एड्रेस रहेगा उसे डालूंगा लाइन वन में। इसके बाद लाइन टू में आपका जो नियर बाय सिटी रहेगा उसे डाल सकते हैं, टाउन सिटी आपका दिख जाएगा, पोस्ट कोड आपके एरिया का जो कोड होता है उसे डाल सकते हैं, स्टेट और यहाँ पर mobile नंबर। तो ये सब चीज़ें फिल करके मैं यहाँ पर आगे सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके आगे आपको समझाता हूँ। तो चलिए तो दोस्तों यहाँ पर मैंने सारी चीज़ें फिल कर ली, mobile नंबर भी डाल दिया है। सिंपली सबमिट वाले बटन पे क्लिक करूंगा। जैसे ही सबमिट वाले बटन पे क्लिक करूंगा तो मेरे mobile नंबर पे एक ओटीपी जाएगा जिसे यहाँ पर फिल करना होता है। आप जो mobile नंबर डाले हैं उस पर यहाँ पर ओटीपी के लिए यहाँ पर टेक्स्ट पे क्लिक करके यहाँ पर mobile नंबर आपका दिख जाएगा। इस बार सेंड वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो आपके पास एक ओटीपी भेजा जाएगा, जिस ओटीपी को यहाँ पर डालना है। यहाँ पर सिक्स डिजिट का ओटीपी रहेगा कुछ इस प्रकार का, जैसा कि आप सभी देख सकते हैं इस mobile फ़ोन में आ चुका है। तो जो ओटीपी है इसमें मैं फिल कर लेता हूँ। इसके बाद आगे आपको प्रोसेस बताता हूँ आगे आपको करना क्या है। तो सिंपली मैं इस ओटीपी को यहाँ पर फिल कर चुका हूँ। इसके बाद सबमिट वाले बटन पे क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही ओटीपी डालकर सबमिट वाले बटन पे क्लिक करूंगा, इसके बाद यहाँ पर आप देख रहे हैं पेमेंट इन्फो बिल्कुल ग्रीन हो जाएगा और यहाँ पर आपका पेमेंट यहाँ पर ग्रीन हो जाएगा। अब आपको कुछ भी नहीं करना है, बस आपका जो जीमेल आईडी आपने बना कर रखा है, जीमेल आईडी को और पासवर्ड को लिख कर रखना है। जब आपका यूट्यूब चैनल मोनेटाइज होते वक्त या फिर आपका वेबसाइट से लिंक करना है तो वहाँ पर जब I have already Google AdSense पे क्लिक करके आप इसी जीमेल आईडी को डाल दीजिए कि मैं पहले से google adsense account बनाया हुआ हूँ। अब बात करते हैं पेमेंट पे। पेमेंट आप आ जाएंगे वेरिफिकेशन। वेरिफिकेशन के लिए जो आपने डाला हुआ है, जो आपने नाम डाला है उसी नेम से आपको वेरिफिकेशन करना है, यानी वही पैन कार्ड या फिर पासपोर्ट या फिर ड्राइविंग लाइसेंस, वही सब चीज़ें होनी चाहिए आइडेंटिटी वेरिफिकेशन के लिए। इसके बाद जैसा कि आप सभी को पता होगा, जब तक आपके हंड्रेड डॉलर में जो है, जब तक आपके गूगल एडसेंस हंड्रेड डॉलर नहीं कंप्लीट होते तब तक आपके जो है पेमेंट नहीं आता। इस चीज़ को आपको ध्यान देना है। दस डॉलर कंप्लीट होगा तो आपके पास यहाँ पर आपको गूगल एडसेंस की तरफ से एक पिन वेरिफिकेशन के लिए आएगा। उसका क्या प्रोसेस होता है मैं आई बटन वीडियो दे दूंगा, उसके बारे में देख लीजिए। यहाँ पर जैसा कि अभी जीरो जीरो दिख रहा है, तो कुछ इसी तरीके से बिल्कुल आसान तरीके से बिल्कुल न्यू प्रोसेस के तहत गूगल adsense account बना सकते हैं और अपने यूट्यूब से पैसे कमा सकते हैं, गूगल एडसेंस से पैसे कमा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। कोई भी प्रॉब्लम आ रही है गूगल एडसेंस या फिर यूट्यूब रिलेटेड या फिर किसी भी प्रॉब्लम रिलेटेड, तो आपको इंस्टाग्राम आईडी मेरे चैनल के डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, वहां से मुझसे डायरेक्टली बातें कर सकते हैं, आपका सारा सोल्यूशन मिल जाएगा। तो दोस्तों ये वीडियो कैसा लगा जरूर वीडियो को कमेंट करके बताइएगा। अभी तक इस वीडियो को लाइक नहीं कर रहे हैं तो लाइक क्यों नहीं कर रहे हैं, वीडियोस को लाइक करिए। चैनल पर अगर आप सभी नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिए। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद। जय।